मॉर्निंग। आज का अपना टॉपिक है capacitance of a parallel plate capacitor with conducting slab. यानी ये हमारे पास एक एक्सप्रेशन है और ये एक्सप्रेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम व्यू के अकॉर्डिंग। तीन चार बार जो है ये एग्जाम में आ चुकी है, ठीक है। तो और ये हमारा आज का जो टॉपिक रहेगा वो फर्स्ट जो आपकी यूनिट है उसका लास्ट टॉपिक है। तो देखिए इसमें हमने क्या कर लिया, दो पैरेलल प्लेट कंसीडर कर ली हमने। इस प्रकार से जो है ये दो पैरेलल प्लेट कंसीडर कर ली। इन प्लेट का जो एरिया है वो क्या है, एरिया ए है। एरिया हमने मान लिया ए एरिया है और ये स्मॉल डिस्टेंस डी डिस्टेंस की दूरी के ऊपर सेपरेट है, ठीक है। और इनके ऊपर जो है अपोजिट चार्ज है, दोनों प्लेट के ऊपर क्या है, अपोजिट चार्ज। एक के ऊपर हमने मान लिया पॉजिटिव चार्ज हो गया और दूसरे के ऊपर क्या मान लिया हमने, नेगेटिव चार्ज हो गया, ठीक है। और इलेक्ट्रिक फील्ड जो है पैरेलल प्लेट, जो हमने पैरेलल प्लेट ली है विदाउट conducting slab, देखिए कितना हो जाएगा। तो देखिए the electric field between parallel plates without conducting slab, ठीक है, बिना conducting slab के जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कितना हो जाएगा, वो हमारे पास ई नोट और किसके इक्वल होगा, Q by A epsilon naught के बराबर, ठीक है। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल देखें विदाउट conducting slab तो कितना हो जाएगा, the electric potential difference across parallel plate capacitor without conducting slab, without a conducting slab, ठीक है। विदाउट conducting slab देखें इलेक्ट्रिक फील्ड किसके इक्वल होता है हमारे पास, पोटेंशियल डिफरेंस से पर यूनिट डिस्टेंस हो जाएगा आपके पास, और डिस्टेंस हमने क्या लिया है, जो टी है हमारे पास। तो यहां से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल किसके इक्वल हो जाएगा, ई नोट डी के बराबर हो जाएगा। ये इक्वेशन फर्स्ट मान लो और ये हमारे पास कौन सी हो जाएगी, सेकंड इक्वेशन हो जाएगी।
ई नॉट की वैल्यू पुट कर दो इसके अंदर, put value of E naught. E naught की इसमें वैल्यू पुट कर दी तो क्या हो जाएगा, V naught is equal to Q by A epsilon naught into में डी के बराबर हो जाएगा। ठीक है, जो क्यू है वी नॉट हो गया, इसको तो क्यू के नीचे ले आओ और बाकी टर्म को दूसरी साइड ले जाओ, तो क्या हो जाएगा, Q by V naught is equal to हो जाएगा, ये दूसरी साइड जाकर मल्टीप्लाई में हो जाएगी, A epsilon naught divide by D के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, क्यू बाई जो वी नॉट है तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, कैपेसिटेंस के इक्वल, यानी सी नॉट और ये A epsilon naught by D के बराबर हो जाएगी। ठीक है, ये जो कैपेसिटेंस आया हमारे पास ये क्या है, without, sorry, with conducting slab. जो कैपेसिटेंस हो गया हमारे पास से वो क्या है, विद conducting slab. ये सी नोट हम लिख भी सकते हैं, capacitance of parallel plate capacitor with conducting slab. ठीक है, अब हमने क्या किया कि एक टी थिकनेस की जो conducting slab है वो हमने इसके बीच में रख दी parallel plate capacitor के। ये जो थिकनेस है वो कितनी है, टी थिकनेस है। ठीक है, तो जो फ्री चार्ज है conducting slab के अंदर वो क्या हो जाएगा, वो इसके सरफेस के ऊपर आ जाएगा। यहां पर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, और इधर कौन सा हो जाएगा, इधर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इस प्रकार से। और इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है हमारे पास वो किसके इक्वल, जीरो के इक्वल, कोई चार्ज भी नहीं है, यानी चार्ज भी हमारे पास क्या है, जीरो है। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल देखें इस टी थिकनेस की स्लैब की वजह से हमारे पास कितना हो जाएगा, तो वो देखिए एक बार नोट डाउन कर लेते हैं इसको। When a conducting slab, when a conducting slab of thickness T and same area as plates, ठीक है, दोनों का एरिया क्या है, सेम है, plates of capacitor is placed between parallel plate capacitor, between parallel plates, ठीक है, जो पैरेलल प्लेट्स है उनके बीच में हमने क्या कर दिया, ये टी थिकनेस की एक conducting slab है वो हमने रख दी, ठीक है। तो उससे क्या होगा, then free charges inside conducting slab resides over the surface of conducting slab and net charge and net electric field become zero, ठीक है। नेट चार्ज और नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो जीरो हो जाएगा इनसाइड द conducting slab. क्यों जीरो हो जाएगा ये हमने पहले भी जो कर चुके हैं इसमें, ठीक है, जो आपको behaviour of dielectric slab in electric field उसमें हमने आपको बताया था कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इनसाइड जो conducting slab या जो dielectric slab जो हमने लिया था कि वो जीरो क्यों हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो यहां पर पोटेंशियल डिफरेंस निकाले तो क्या हो जाएगा, the electric potential difference across parallel plates with conducting slab, तो कितना हो जाएगा हमारे पास इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, वो आपके पास V के बराबर, और E नॉट T, और T कितना आपके बार, आपके बार हो जाएगा D माइनस T के इक्वल, ठीक है। D माइनस T कैसे आ गया, टोटल तो ये थिकनेस क्या ली थी हमने, D ली थी, जो पूरी थी हमारे पास से, इनके बीच में जो डिस्टेंस था, गैप जो था, और ये थी थिकनेस हमारे पास T। तो ये जो है हमारे पास ये वाला एरिया और ये वाला एरिया D में से हमने क्या कर दिया, T माइनस कर दिया इसमें, ठीक है।
तो पोटेंशियल हो गया हमारे पास, ये हो गया। ई नोट की वैल्यू पुट कर देते हैं, put value of E naught. E naught की हमने वैल्यू पुट कर दी तो क्या हो जाएगा, Q by A epsilon naught D minus T हो जाएगा। इसको हमने जो है वो थर्ड इक्वेशन दे दी, ठीक है। क्यू को दूस-, इस वी को इस इधर ले आओ और बाकी टर्म दूसरी साइड कर दो, तो क्या हो जाएगा, Q by V is equal to A epsilon naught और ये हो जाएगा डी माइनस टी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्यू बाई वी जो है वो किसके इक्वल है, वो सी के इक्वल होता है कैपेसिटेंस, और A epsilon naught divide by D minus T हो जाएगा। इसमें से डी कॉमन ले लेते हैं हम यहां पर, ठीक है। तो किसके इक्वल हो जाएगा, ए एप्सिलॉन नॉट, यहां से डी बाहर ले लिया तो यहां बच गया वन, और ये हो जाएगा माइनस में टी बाई डी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए A epsilon naught by D ये किसके इक्वल था हमारे पास, ये सी नोट के इक्वल था, कैपेसिटेंस जो हमारे पास आया था विद conducting slab. तो सी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, C naught divide by one minus T by D के इक्वल। ये हमारे पास कैपेसिटेंस हो जाएगा विद conducting slab. तो यहां से क्या कंक्लूजन निकलता है कि जो कैपेसिटेंस है parallel plate capacitor का वो इंक्रीज हो जाएगा विद conducting slab, ठीक है। रिजल्ट हमारे पास पॉजिटिव है ना, तो क्या हो जाएगा, कैपेसिटेंस इंक्रीज हो जाएगा। जैसे जैसे हम थिकनेस जो है conducting slab की बढ़ाएंगे तो उससे कैपेसिटेंस भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। और थिकनेस जो है conducting slab की, यदि वो इस डिस्टेंस के इक्वल आ जाती है, डी के इक्वल आ जाती है, ठीक है। यहां देखो वहन टी जो है हमारे पास डी के इक्वल हो जाए, और अगर डी के इक्वल हो गई तो टी और दोनों क्या हो जाएंगे, zero, something upon zero, capacitance कितना हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है। तो ये बातें आपने लिखनी पड़ेंगी इसके अंदर कि capacitance of parallel plate capacitor increases with conducting slab, ठीक है, conducting slab के साथ इंक्रीज होगा। As the thickness of conducting slab increases then capacitance also increases, ठीक है। जैसे जैसे उसकी थिकनेस इंक्रीज करेंगे तो कैपेसिटेंस बढ़ता रहेगा। When thickness of conducting slab become equal to distance between parallel plates then capacitance become infinite. तो कैपेसिटेंस क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। तो ये जो मैंने अभी बातें बताई आपको, ये लास्ट रिजल्ट में आपने जरूर लिखनी है, ठीक है। तो ये टॉपिक था हमारा capacitance of a parallel plate capacitor with conducting slab. अब हमारे पास है, ये तो थी conducting slab, और अब जो है वो हम लेते हैं कोई dielectric slab हो, उसके द्वारा कैपेसिटेंस है वो कितना हो जाएगा, ठीक है। तो अब जो है वो है expression for capacitance of a parallel plate capacitor with a dielectric slab, ठीक है। conducting slab की जगह क्या कर लिया हमने कि dielectric slab है वो हमने ले ली। उसी प्रकार से हमने क्या ले लिया, एक parallel plate capacitor ले लिया, और जिसके ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, और इधर क्या है, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, और दोनों के बीच में जो सेपरेशन है वो सेपरेशन कितना है, डी डिस्टेंस का सेपरेशन है, ठीक है। तो वही सेम बातें कि हमने क्या कर लिया, parallel plate consider कर लिया जिसका area of cross section A है और स्मॉल डिस्टेंस की दूरी के ऊपर है डी के ऊपर, ठीक है। अपोजिटली चार्ज हो गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा without dielectric slab, electric field without dielectric slab, without a dielectric slab, तो वो हमारे पास ई नोट हो जाएगा और Q by A epsilon naught के इक्वल हो जाएगा। और ऐसे ही इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालेंगे तो electric potential difference across the parallel plate capacitor without dielectric slab, तो वो हमारे पास we note के इक्वल और ई नोट डी के बराबर हो जाएगा। ये फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगी हमारे पास, बल्कि इसको फर्स्ट बोल दो और ये हमारे पास से सेकंड हो जाएगी, ठीक है। ई नोट की वैल्यू पुट कर देते हैं जैसे पहले में किया था हमने, put value of E naught, E naught की वैल्यू पुट कर दी तो वी किसके इक्वल आ जाएगा, वी नोट जो है Q by A epsilon naught into में डी। ये सारा प्रोसीजर बिल्कुल सेम वैसा ही है, ठीक है, जैसे पहले टॉपिक में किया था हमने। तो वी नोट को आप इधर ले आओ तो क्या हो जाएगा, Q by V naught is equal to A epsilon naught divide by D के इक्वल हो जाएगा। और ये किसके बराबर होता है, क्यू बाई जो वी नोट है ये सी नोट के इक्वल और A epsilon naught divide by D. ये हमने क्या निकाल लिया, कैपेसिटेंस निकाल लिया इसमें, ठीक है। अब बात करते हैं जब हम dielectric slab को इसके बीच में रखते हैं, when a dielectric slab of dielectric constant के। क्या मान लिया हमने कि कोई dielectric slab है जिसका dielectric कांस्टेंट क्या है, के है, और उसकी थिकनेस जो है वो क्या है, टी थिकनेस है, और सेम एरिया हो गया उसका, ठीक है, जैसा आपने प्लेट के उसमें लिया है। तो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो जाएगा जो हमारे पास से अपोजिट डायरेक्शन होगी इलेक्ट्रिक फील्ड की उसके। हमने क्या किया, इसके बीच में टी थिकनेस की जो एक जो dielectric slab है वो हमने रख दी। थिकनेस क्या है इसकी, यहाँ से यहाँ तक की टी थिकनेस है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड अगर देखें इसमें क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, और जैसे ही हमने जो dielectric slab इसके अंदर रखी तो उसके अंदर क्या हो जाएगा, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो जाएगा, ठीक है। इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड जिसको हमने क्या दे दिया, ई पी नाम दे दिया इसमें पोलराइजेशन की वजह से, इज प्रोड्यूस्ड, और ये किधर होएगा, अपोजिट डायरेक्शन में, in opposite, opposite direction of electric field जो हमने अप्लाई किया था, ठीक है। एंड द dielectric कांस्टेंट, और जो dielectric कांस्टेंट है वो किसके इक्वल हो जाएगा, यानी जो ईपी है, ईपी की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, ये इस प्रकार से हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर अंदर जो देखे इलेक्ट्रिक फील्ड किसके इक्वल हो जाएगा, E is equal to E naught minus EP के बराबर हो जाएगा, ठीक है। और इसकी भी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, जो हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड है अप्लाई किया था वो इस प्रकार रह जाएगी। तो dielectric कांस्टेंट किसके बराबर होता है, ई नोट बाई ई के बराबर, और यहाँ ई कितना है, ई नोट माइनस ई पी है। ये हमारे पास dielectric कांस्टेंट होता है, ठीक है। इसको हमने क्या दे दिया, थर्ड इक्वेशन दे दी। तो अब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकाले तो वो किसके बराबर हो जाएगा, electric slab, electric potential in parallel plate capacitor with dielectric slab जो हमारे पास इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो जाएगा वो हो जाएगा E naught D minus T, ठीक है, प्लस में ई टी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है।
With dielectric देखो।
कैसे, देखिए टी तो ये थी आपके पास, तो क्या हो जाएगा, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बच जाएगा, यानी डी में से हमने टी घटा दिया, और दूसरा कौन सा हो गया, ये अंदर वाला इलेक्ट्रिक फील्ड जो था, और इनटू में जो इसकी थिकनेस थी टी, तो ये टोटल पोटेंशियल हो जाएगा आपके पास E naught D minus T plus में ई टी के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, इसमें से ई नोट कॉमन ले लेते हैं हम। हमने क्या किया, ई नोट कॉमन ले लिया, तो ये बच जाएगा डी माइनस टी प्लस में E naught E by E naught हो जाएगा। ठीक है, और इनटू में टी के इक्वल हो जाएगा। अब हम ई नोट की और इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं, जो के की put value of E naught and K, इसको हमने क्या दे दिया, फोर्थ इक्वेशन दे दिया। इन इक्वेशन फोर, फोर इक्वेशन में पुट करें तो V is equal to E naught की वैल्यू होगी Q by A epsilon naught. ठीक है, यहां बच गया D माइनस टी, और यहां क्या हो जाएगा प्लस में, अब जो के होता है वो ई नोट बाई ई के इक्वल होता है, तो ई बाई ई नोट इसका उल्टा हो जाएगा, that is one by sorry T by K हो जाएगा इसमें। ठीक है, वी को इधर ले आओ तो क्या हो जाएगा, Q by V is equal to A epsilon naught, और ये नीचे आ जाएगा डी माइनस टी प्लस में टी बाई के के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, इसमें से डी कॉमन और ले लेते हैं, ये किसके बराबर हो गया, सी के बराबर, ए एप्सिलॉन नॉट यहां हो जाएगा, डिवाइड में डी कॉमन ले लिया तो वन बच गया, माइनस यहां पर है नहीं तो डिवाइड में आ जाएगा, प्लस में यहां पर भी क्या हो जाएगा, के और डी आ जाएगा। A epsilon naught divide by D, ये टर्म किसके इक्वल हो जाएगी, ये आपके पास है सी नोट के इक्वल थी, और डिवाइड में यहां क्या बच गया, one minus T by D, इसमें से वन माइनस जो, जो आपके पास ये था, ठीक है, यानी वन, और इन दोनों में से जो है टी बाई डी कॉमन ले ले हम तो क्या बच जाएगा, यहां वन बच गया। हमने क्या किया, one minus as it is है और टी बाई डी हमने ये बाहर ले लिया माइनस का, तो यहाँ प्लस था तो यहाँ क्या आ जाएगा माइनस का वन बाई के, और ये टी बाई डी तो बाहर आ जाएगा। ठीक है, माइनस का टी बाई डी हमने क्या कर लिया, इसमें से बाहर ले लिया, तो ये आपके पास से नेट कैपेसिटेंस हो जाएगा विद dielectric slab. ठीक है, तो क्या कंक्लूजन निकला यहां से, देखो, thus the capacitance of parallel plate capacitor with dielectric slab with dielectric slab increases As the thickness of dielectric slab increases. ठीक है, जो कैपेसिटेंस है पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस का, वो क्या होगा, विद dielectric slab इंक्रीज होगा जैसे जैसे dielectric slab की थिकनेस हम इंक्रीज करेंगे। जितनी ज्यादा थिकनेस हम इंक्रीज करेंगे उतना ही ज्यादा क्या होगा, जो कैपेसिटेंस है वो बढ़ता जाएगा। ठीक है, और उल्ट, इसमें कैपेसिटेंस जो है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का वो भी बढ़ जाएगा इसके साथ साथ। जब थिकनेस जो है हमारे पास पैरेलल प्लेट कैपेसिटर की वो डी के इक्वल हो जाए तो उस टाइम कैपेसिटेंस क्या होगा, मैक्सिमम होगा। ठीक है, जब आपके पास टी जो है डी के इक्वल हो जाए, ठीक है, ये दोनों डी के इक्वल हो जाए तो ये टर्म क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो उस टाइम कैपेसिटेंस किसके इक्वल हो जाएगा, के सी नोट के इक्वल हो जाएगा। ठीक है ना, when thickness of dielectric become equal to distance between parallel plate capacitor, then capacitance of parallel plate capacitor become maximum. तो उस टाइम मैक्सिमम हो जाएगा, कितना हो जाएगा, C is equal to K C naught हो जाएगा। ये हमारे पास जो एक्सप्रेशन थी parallel plate capacitor with a dielectric slab. तो ये दोनों जो है एक्सप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है बेटा, इनको आपने अच्छे से करना है। एग्जाम के अंदर जो है वो पूछी गई है ये दो तीन बार। तो यहाँ आपकी फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो जाती है। इसमें किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी डाउट हो तो वो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें, तो वो आपका सोल्व कर दिया जाएगा। ठीक है, अब आपके पूरे यूनिट की जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है, अगले वीडियो में हम जितने हमारे बोर्ड के एग्जाम के अंदर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आ चुकी हैं वो सारी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम हम सोल्व करेंगे। ठीक है, थैंक यू।